Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज जैसा कि आप देख रहे हैं कि आज मैं आपको एलजी का रिव्यू देने वाला हूं। एलजी के किस एसी का रिव्यू देने वाला हूं, हॉट एंड cold का, because इसलिए व्यूवर्स की डिमांड पे मैं आज इसी एसी का रिव्यू देने वाला हूं। इसमें क्या क्या फीचर आते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले जान लेते हैं फ्रेंड्स इसके मॉडल नंबर की बात। तो फ्रेंड्स दो मॉडल है, एक है आपका R S dash H अठारह वी एन एक्स ई और एक है T S dash H N V X E. दोनों में फ़र्क क्या है, एक है 2023 का, एक है 2024 का। टी एस जो है 2024 का है, आर एस जो है वो 2023 की सीरीज है। फीचर्स दोनों के ऑलमोस्ट सेम है, मैन्युफैक्चरिंग का फ़र्क है खाली, ठीक है। चलिए जान लेते हैं इनमें फीचर्स क्या क्या है। सबसे पहले हम बात करेंगे इसके मॉडल नंबर की। टी एस डैश एच अठारह वी एन एक्स ई का मैं आपको रिव्यू दे रहा हूँ। इसकी जो कूलिंग कैपेसिटी है, जो रेटेड कूलिंग कैपेसिटी आती है स्टार रेटिंग में, वो है आपकी 4400 वॉट की। इसकी जो मैक्सिमम कूलिंग कैपेसिटी जाती है फ्रेंड्स, वो आती है 5150 वॉट पे, क्योंकि ये इन्वर्टर एसी है। वहीं पे अगर हम इसके हीटिंग की बात करें तो जो इसका हीटिंग कैपेसिटी है, हीटिंग कैपेसिटी है वो है 4560 के करीब, और जो इसकी मैक्सिमम कूलिंग जाती है वो जाती है 4760 के करीब। तो इसकी ये हीटिंग और कूलिंग कैपेसिटी मैंने आपको बताई है। I S E R की बात करते हैं, वो तो खैर सेम ही होता है। 4.0 इसका I S E R rating है, जो कि इंडियन सीजन एनर्जी एफिशिएंसी होता है। यूनिट पर ईयर की बात करते हैं फ्रेंड्स, तो यूनिट पर ईयर इसका है आठ सौ बावन पॉइंट चवालीस यूनिट पर ईयर इसका है, जो कि एक साल की ले रहा है। नॉइज लेवल की बात करेंगे फ्रेंड्स, तो नॉइज लेवल इसका 26 डीबी के करीब इसका नॉइज लेवल है। एसी आप लेते हैं तो उसका डायमेंशन भी पता होना चाहिए। तो फ्रेंड्स इसका जो डायमेंशन है वो आपको मैं बताता हूँ सेंटीमीटर में। इसका जो डायमेंशन है 18.9 डेप्थ इसकी है। फिर इसका जो विड्थ है वो है 87.7 इसका विड्थ है, 0.8 सेंटीमीटर इसकी हाइट है। तो ये हो गया इसका इंडोर की डायमेंशन। फ्रेंड्स इसमें बात कर लेते हैं इसकी पावर इनपुट कितनी है। 1482 के करीब इसकी वॉट है, ठीक है, जो मिनिमम 275 तक जाती है। और हॉट में हॉट में चलता है तो 1550 वॉट पे चलता है, और जब ये मिनिमम अपने चलता है तो ये चलता है आपका 255 के करीब, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इनके फीचर्स की कि इसमें फीचर्स क्या क्या है। तो फ्रेंड्स पहला फीचर आता है dual inverter compressor. Dual inverter compressor क्या होता है? ड्यूअल इन्वर्टर कंप्रेसर का फायदा ये होता है कि उसके अंदर कंप्रेसर के अंदर दो रोटर्स लगे रहते हैं, जो कि smoothly left to right move करते हैं और काफ़ी फास्टली मूव करते हैं। स्मूथली जितनी तेज से वो घूमते हैं उतनी तेजी से उनका जो आवाज़ होती है वो कम होती है, नॉइज लेवल, ठीक है, जिसकी वजह से वो वाइब्रेशन भी कम करते हैं और एनर्जी सेविंग के लिए बेस्ट माने जाते हैं। इसका जो कंप्रेसर है फ्रेंड्स वो एम्बिएंट टेम्परेचर 52 डिग्री तक टेस्टेड है। इसमें अगर हम नेक्स्ट फीचर की बात करते हैं तो इसमें आपको 5 इन 1 कन्वर्टेबल मोड्स मिलते हैं, जो कि 40, 60, 80, 100 और 110 परसेंट के करीब करीब चलते हैं, ठीक है। जो कि फाइव इन कन्वर्ट मोड्स के क्या फ़ायदे हैं कि ये वाला मोड्स अगर आप यूज़ करते हो तो इसके वजह से आप अपने रूम की कूलिंग को एडजस्ट कर सकते हो और रूम के अंदर जो कूलिंग आपको मिल रही है, ये जो परफेक्ट कूलिंग मिल रही है, उससे जो आपके मेहमान वगैरह है उनके लिए भी ये बेटर रहती है और साथ ही साथ ये बिजली की सेविंग के लिए भी बेस्ट माना जाता है। अब फ्रेंड्स बात कर लेते हैं इसकी स्टेबलाइजर रेंज की। इसमें जो स्टेपलर रेंज है वो 120 वोल्ट से लेके 290 वोल्ट तक है, यानी इसमें आपको स्टेपलर रेंज लगाने की जरूरत नहीं है। अब बात करते हैं इसमें नेक्स्ट फीचर। तो फ्रेंड्स 2024 में इसका जो आउटडोर है वो है गोल्ड फिन प्लस के साथ। गोल्ड फिन प्लस क्या होता है फ्रेंड्स, उसमें स्पेशली फिन्स के ऊपर गोल्ड प्लेट्स की जाती है जो कि हाइड्रोफोलिक फिन्स होती है, जो कि एक टाइप से रस्टिंग वगैरह और करोजन वगैरह से सेफ रखती है। साथ ही साथ इसमें फोर वे एयर स्विंग का भी ऑप्शन मिलता है, यानी जब ये एसी चलेगा left to right and up to down cooling, cooling तो खैर करेगा ही, कूलिंग और हीटिंग, एयर स्लो वेव देगा आपको, यानी चारों तरफ। अगर मेहमान कोई भी आपके घर के आसपास कोई इधर बैठा है, कोई इधर बैठा है, कोई सामने बैठा है, तो ये चारों तरफ कॉर्नर टू कॉर्नर आपको कूलिंग प्रोवाइड करेगा। अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स इसमें सेफ्टी पर्पस से। इसका जो सेफ्टी पर्पस है आपका फिन्स होती है और आपका कॉपर कॉइल होती है। ये ओशन ब्लैक प्रोटेक्शन के साथ आती है। इसकी जो कॉपर कॉइल होती है उसमें जो बाउंडिंग होती है, राउंडिंग होती है साइड में, उसमें स्पेशली ब्लैक कलर की कोटिंग की जाती है, जिसकी वजह से आपका एसी काफ़ी हद तक सेफ रहता है और उसकी लाइफ काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। क्यों? क्योंकि वो एसी आपका स्पेशली कोटिंग की गया है सल्फर वगैरह से सेफ रखने के लिए। साथ ही साथ इसमें लो गैस डिटेक्शन का भी ऑप्शन आता है, जैसे सी एस थर्टी एट लिखा हुआ आएगा तो समझ लीजिए आप कि इसमें गैस की कमी है, आपको गैस रिफिल करानी पड़ेगी। नेक्स्ट की बात कर लेते हैं मानसून कंफर्ट। तो फ्रेंड्स मानसून से ही आपको याद है, अगर मानसून है, बाहर बारिश हो रही है, अंदर गर्मी है, लाइट चली आती है, लाइट आती है, सफोकेशन ज़्यादा हो जाती है, ह्यूमिडिटी हमें चिपचिपाट मौसम हो जाता है, ठीक है, तो उस कंडीशन में आप इसको ड्राई मोड पे, मानसून कंफर्ट मोड पे भी यूज़ कर सकते हो। फ्रेंड्स इसमें आपको ऑटो क्लीन का भी एक फीचर मिलता है। ऑटो क्लीन क्या होता है कि ये हीट एक्शन के द्वारा अपने कंडेंसर को ऑटोमेटिकली क्लीन करता रहेगा, जिससे कि आपको सेफ्टी मिलती है कूलिंग के लिए और आपके एसी को बंद होने से रोकने के लिए। क्योंकि क्या होता है, फिल्टर बार बार जाम हो जाता है, वाटर कॉइल, उसमें क्या होता है कूलिंग कम हो जाती है, आपको सर्विस वाले को बुलाना पड़ता है। ऑटो क्लीन से ये फ़ायदा है कि आपको सर्विस वाले को बार बार नहीं बुलाना पड़ेगा, ये ऑटोमेटिकली हीट एक्सचेंज के द्वारा क्लीन करेगा। अब आप एसी को चला रहे हैं, रूम में बच्चा है, सो रखा है, कोई पढ़ाई कर रहा है, अपना काम कर रहा है ऑफिस का, तो उस कंडीशन में एसी की ब्लोअर की आवाज़ थोड़ी ज़्यादा रहती है। तो इसमें आपको म्यूट फंक्शन का भी फ्रेंड्स ऑप्शन मिल रहा है। जैसे आप रिमोट से म्यूट फंक्शन दबाओगे तो म्यूट फंक्शन में क्या होगा, ये एसी आपका छब्बीस डीबी पे वर्क करेगा और इसकी नॉइज़ लेवल काफ़ी कम होगी और जो आपको कूलिंग देता है एक नेचुरल कूलिंग प्रोवाइड करेगा। अब हम बात कर लेते हैं इसमें नेक्स्ट फीचर की। तो इसमें आपको एडीसी सेंसर मिलता है। एडीसी सेंसर का काम होता है स्टेप टू स्टेप एसी को चेक करना, यानी कुछ बीमार तो नहीं है, ठीक है, समझ गए ना आपकी बीमारी से क्या मतलब हो गया कि ये प्रॉब्लम को डिटेक्ट करता है एडीसी का फुल फॉर्म हो गया, ए का मतलब हो गया आपका एम्बिएंट डिस्चार्ज सेंसर हो गया, डिस्चार्ज सेंसर हो गया और आपका कंडेंसर सेंसर्स हो गए। तीन सेंसर होते हैं जो कि वर्क करते हैं इंडोर आउटडोर में, जो कि बताते हैं कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है। साथ ही साथ इसमें आपको आर बत्तीस रेफ्रिजरेंट मिलता है। आर बत्तीस रेफ्रिजरेंट जो होता है इको फ्रेंडली रहता है और वो काफ़ी हद तक कूलिंग के लिए बेस्ट माना जाता है। आपको एच डी फिल्टर भी दिया जाता है। एसी के ऊपर ही एच डी फिल्टर लगा रहता है। उसका काम होता है स्पेशली फंगस वगैरह, बैक्टीरिया वगैरह को रोकना। होता क्या है, कंपनी ने एच डी फिल्टर क्यों कहा गया उसको, क्योंकि उसके ऊपर स्पेशली एक क्योंकि स्पेशल कोटिंग की गई है जो कि बैक्टीरिया वगैरह से सेफ रखता है। फ्रेंड्स चलिए अब बात कर लेते हैं लास्टली वारंटी की। इसमें आपको वन ईयर की टोटल वारंटी देती है, फाइव ईयर की पीसी की वारंटी देती है और दस साल की ड्यूअल इन्वर्टर कंप्रेसर की वारंटी देती है। तो फ्रेंड्स ये था एलजी का hot and cold AC जिसके बारे में मैंने आपको बताया है। अगर आपको इस एसी के बारे में कुछ भी पूछना हो तो ज़रूर पूछिए और चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you friend.